हिमाचल प्रदेश सरकार ने अधिकारियों के लिए जमीन खरीदने के नियमों में बदलाव किया है। सरकार ने इस संबंध में 15 फरवरी 2016 को जारी निर्देशों को रद्द करने और 12 जनवरी उन्नीस सौ छियानवे, 16 अगस्त उन्नीस सौ सत्तानवे और 26 सितंबर 2012 के निर्देशों को बहाल करने का फैसला लिया है। इन निर्देशों के अनुसार कोई भी अधिकारी अब अपने नाम या परिवार के किसी सदस्य के नाम पर तैनाती के संबंधित क्षेत्राधिकार में भूमि, भवन, अचल संपत्ति नहीं खरीद सकता है। साथ ही जिन अधिकारियों का तबादला कर दिया गया है, उन्हें भी हाल ही के अधिकार क्षेत्र के भीतर भूमि, भवन और अचल संपत्ति खरीदने की अनुमति नहीं दी जाएगी। खरीद विलेख को उनके पद का प्रभार छोड़ने की तारीख से दो साल की अवधि के भीतर संबंधित अधिकारी और उसके परिवार के सदस्य के नाम पर पंजीकृत करने की अनुमति नहीं दी जाएगी। कार्मिक विभाग ने इन संशोधित निर्देशों को कड़ाई से अनुपालन के लिए भी सभी संबंधित के ध्यान में लाने को कहा है। इन निर्देशों को कार्मिक विभाग की वेबसाइट पर भी देखा जा सकता है। पूरा मामला क्या है वो आप समझिए। दरअसल कार्मिक विभाग की ओर से 15 फरवरी 2016 को जारी निर्देशों के अनुसार सरकार की पूर्व अनुमति के साथ सरकारी अधिकारियों, उनके स्वयं के नाम या फिर उनके परिवार किसी सदस्य के नाम पर उनकी पोस्टिंग के अधिकार क्षेत्र में भूमि खरीदने की अनुमति दी गई थी। लेकिन अब इन निर्देशों को वापस लेकर उन्नीस सौ छियानवे, उन्नीस सौ सत्तानवे और 2012 के निर्देशों को लागू किया गया है, जिसमें अधिकारी तैनाती के संबंधित क्षेत्राधिकारी में भूमि, भवन, अचल संपत्ति नहीं खरीद सकते हैं।